नमस्कार किसान भाई और D Garden में आप सभी किसान भाई का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए डीवी दामा के साथ।
किसान भाइयों समय समय पर गन्ने की नई अर्ली वैरायटियाँ तैयार की जाती हैं, लेकिन वे सभी वैरायटियाँ अच्छी नहीं चल पाती। उनमें से कुछ खास वैरायटियाँ चल जाती हैं, जैसे कि कुछ पिछले गत वर्षों से हम कुछ खास ही वैरायटियों की बुआई कर रहे हैं। और ये खास वैरायटियाँ हैं कोसा जीरो एक सौ अट्ठारह, कोसा अट्ठानवे जीरो चौदह, कोसा जीरो दो सौ अड़तीस और इसके अलावा कोसा चौरासी बत्तीस और इनके अलावा भी कुछ अन्य वैरायटियां हैं जिनकी पिछले कुछ समय से किसान भाई बुआई करते चले आ रहे हैं, लेकिन किसान भाइयों इनमें बहुत ही ज़्यादा कीटों का प्रकोप होता है, इसलिए काफ़ी महंगी महंगी दवाई समय समय पर हमें इनमें डालनी पड़ती है, जिससे हमारा लागत खर्च काफ़ी बढ़ जाता है। इसी के चलते गन्ना शोध संस्थान शाहजहाँपुर ने कुछ समय पहले एक अर्ली की नई वैरायटी तैयार की थी जीरो बयासी बहत्तर, और ये गन्ना वैरायटी अभी तक सभी क्षेत्रों में उपलब्ध नहीं हो पाई है, कुछ ही क्षेत्रों में इसको उगाया गया है, इसलिए बहुत से किसान भाई इसके बारे में जानना चाहते हैं और काफ़ी ज़्यादा किसान भाइयों के कमेंट इस गन्ना वैरायटी को लेकर के आ रहे हैं। तो चलिए जान लेते हैं गन्ना वैरायटी को.शा जीरो बयासी बहत्तर के बारे में। तो किसान भाई आप जो ये देख पा रहे हैं ये है जीरो बयासी बहत्तर का गन्ना। गन्ना तो काफ़ी बारीक है, ज़्यादा मोटाई गन्ने की नहीं है और गन्ने का रंग आप खुद देख सकते हैं। गन्ने के आधे तक तो गन्ने की पोरी की लंबाई काफ़ी है, लेकिन जैसे धीरे धीरे हम अगोले की तरफ चलते हैं आधे से ऊपर गन्ने की पोरी छोटी होती चली जाती है और अगोला आखिर तक हरा बना रहता है और इसमें कोई कांटी वगैरह भी नहीं है और गन्ने की लंबाई लगभग 10-12 फीट तक हो जाती है। और किसान भाइयों मैंने गन्ने को बीच में से थोड़ा तोड़ करके छील करके भी देखा था, काफ़ी मिठास गन्ने में है और काफ़ी नरम गन्ना है, जिसके कारण इसका जमावा जल्दी हो जाता है। वह कल्ले अधिक काफ़ी संख्या में निकलते हैं। पौधा गन्ना तो ठीक हो जाता है, लेकिन पौधे गन्ने में कल्लों की संख्या अधिक फूटने के कारण पेडी गन्ना भी हमारा अच्छे से इसमें हो जाता है। और इस वैरायटी के गन्ने को जैसे ही हम बीच में से काट करके देखते हैं तो गन्ना बिल्कुल ठोस है, यानी कि इसमें कोई थोत वगैरह नहीं है। और इसी के साथ ये वैरायटी काना कंडवा उकटा रोग के लिए प्रतिरोधी है, यानी कि इसमें कीट वगैरह बहुत कम लगते हैं। और ये सब खूबियां होने के साथ साथ इस गन्ने में एक दिक्कत भी है, ये गन्ना बीच में से फट जाता है, इसलिए बुआई के वक्त हमें बोरान वगैरह का अधिक मात्रा में प्रयोग करना पड़ता है। तो किसान भाई अगर आप भी इस वैरायटी की थोड़ी बुआई करके देखना चाहते हैं तो करके देख सकते हैं, क्योंकि मेरे यहाँ के दो किसान भाइयों ने भी इस वैरायटी की शरदकालीन बुआई की है, क्योंकि उन किसान भाइयों ने कुछ समय पहले यानी कि दो चार दिन पहले अपने खेतों में सरसों की बुआई कर दी थी, लेकिन गन्ना समिति ने थोड़ा बीज उपलब्ध करा दिया था, जिसके कारण उन्होंने उसी सरसों के खेत में जो कि सरसों की बुआई हो चुकी थी उसी में गन्ने की बुआई कर दी है। और किसान भाइयों बीज कम मात्रा में उपलब्ध होने के कारण यानी कि एक एक दो दो बीघे का ही उनको बीज मिल पाया था, जबकि उनका खेत काफ़ी बड़ा था, जिसके कारण आधे खेत में उन्होंने बयासी बहत्तर व आधे खेत में जीरो दो सौ अड़तीस की बुआई कर दी है। तो किसान भाई, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ इसका गन्ना। ये देखिए जीरो बयासी बहत्तर का गन्ना कुछ इस तरीके का है, यानी कि काफ़ी बारीक गन्ना है। और किसान भाइयों, आप रंग इसका खुद देख पा रहे हैं। तो किसान भाइयों, आप भी अगर इसकी बुआई करना चाहते हैं तो थोड़ी करके देख सकते हैं। और किसान भाइयों, फिलहाल तो इस गन्ना खेत में देखिए सरसों उगी हुई है, काफ़ी बड़ी बड़ी हो चुकी है। जैसे ही सरसों की कटाई होती है, मैं आपको इस गन्ना खेत पर यानी कि वेराइटी जीरो बयासी बहत्तर पर आपको थोड़ा अपडेट दिखाता रहूँगा, किस तरह का इसका जमा होता है, कैसे कल्ले निकलते हैं और किस तरह से ये बढ़वार करता है। तो किसान भाइयों, ये थी आज की जानकारी। जानकारी पसंद आई तो मेरे वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। एक नई जानकारी के साथ फिर मिलता है, तब तक के लिए सभी किसान भाई का नमस्कार।